नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Library Science की इस क्लास में। और आज की वीडियो में चर्चा करेंगे Library Science के तीस अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। ये Library Science के क्वेश्चन आपके Library Science के सभी एग्जाम्स में इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरुआत करेंगे one by one number question number one से बात करेंगे। पहला क्वेश्चन दे रखा है, मैनुअल ऑफ लाइब्रेरी इकोनॉमी पुस्तक किस वर्ष लिखी गई थी? सवाल है कि मैनुअल ऑफ लाइब्रेरी इकोनॉमी पुस्तक किस वर्ष लिखी गई थी? तो करेक्ट आंसर की बात करेंगे तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा, वो हो जाएगा सन 1903 में लिखी गई थी। 1903 में किसके द्वारा लिखी गई थी वो आपको याद रखना है। तो 1903 में लिखी गई थी जे डी ब्राउन के द्वारा लिखी गई थी। तो जे डी ब्राउन याद रखना, 1903 याद रखना और पुस्तक का नाम याद रखना मैनुअल टू लाइब्रेरी इकोनॉमी, ये हो जाएगा पुस्तक का नाम। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, डबलिन कोर क्या है? अगला सवाल है कि डबलिन कोर क्या है? तो करेक्ट आंसर की बात करेंगे तो डबलिन कोर आपका हो जाएगा मेटा डेटा हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट हो जाएगा। इसके अलावा याद रखना डबलिन कोर मेटा डेटा उन्नीस सौ पचानवे में आया था और ये ओ सी एल सी के द्वारा लाया गया था। O C L C, Dublin core, ये आपको चीज़ें याद रखनी है। तो इसको और इसके अंदर होते हैं, इसके अंदर आपके पंद्रह एलिमेंट होते हैं। तो डबलिन कोर मेटा डेटा में कितने एलिमेंट होते हैं? पंद्रह एलिमेंट होते हैं। ये छोटी छोटी चीज़ें आपको याद रखनी है। क्वेश्चन नंबर तीन की बात करें, अपूपा सिस्टम में यू निरूपित करता है। अपूपा सिस्टम में यू किसको निरूपित करता है? सवाल दे रखा है, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा सर्वाधिक उपयोगी ग्रंथ को निरूपित करता है। तो अपूपा के अंदर जो यू होता है वो सर्वाधिक उपयोगी ग्रंथ को निरूपित करता है। और जो अपूपा है ये सेल्फ के ऊपर पुस्तकों के व्यवस्थापन से संबंधित है। अपूपा आपका पुस्तकों को सहायक अनुक्रम में जमाने के अंदर व्यवस्था के काम में आता है और सेल्फ के अंदर पुस्तकों के व्यवस्थापन से संबंधित है। और Library Science के किसी फॉर्मूले की बात करें तो वो आपका Library Science का सेकंड जो लो है वो आपका अपूपा सिस्टम को सेटिस्फाई करता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगले सवाल की बात करेंगे तो सूचीकरण पर रंगानाथन ने पुस्तक किस वर्ष लिखी थी? सवाल है कि सूचीकरण पर रंगानाथन ने पुस्तक किस वर्ष लिखी थी? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी उन्नीस सौ चौंतीस में रंगानाथन ने सूचीकरण पर पुस्तक लिखी थी। इसके अलावा उन्नीस सौ तैंतीस की बात करेंगे तो उन्नीस सौ तैंतीस में पुस्तक लिखी थी, वो लिखी थी वर्गीकरण पे लिखी थी। अब बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल आ चुका है, प्रीनेटल कैटालॉगिंग निम्न में से किससे संबंधित है? तो प्रीनेटल कैटालॉगिंग है वो आपका प्री, प्री पब्लिकेशन कैटालॉगिंग कह सकते हैं, यानी पुस्तकों के प्रकाशन से पूर्व ही उनकी कैटालॉगिंग कर देना, वो कहलाता है आपका प्रीनेटल कैटालॉगिंग कहलाता है। और ये जो प्रीनेटल कैटालॉगिंग वर्ड है ये एस आर रंगानाथन के द्वारा दिया गया था। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगले सवाल की बात करते हैं, भारत का राष्ट्रीय पुस्तकालय 2020 में कितने दिन खुलेगा? तो भारत का राष्ट्रीय पुस्तकालय 2020 के अंदर खुलेगा तीन सौ तिरसठ दिन। अब तीन सौ तिरसठ दिन कैसे खुलेगा? क्योंकि, क्योंकि आपको क्या करना है, सबसे पहले तो इसके दिन निकालने 2020 के, तो 2020 के दिन होते तीन सौ छियासठ दिन और तीन हॉलीडे को आपको माइनस करना है, तो राइट आंसर हो जाएगा तीन सौ तिरसठ दिन। तो 2020 में कितने दिन खुलेगा? 2020 में वो तीन सौ तिरसठ दिन खुलेगा। अगले सवाल की बात करते हैं, ट्रिपल सी का कौन सा संस्करण सूचीकरण के सिद्धांतों पर आधारित न होकर प्रैक्टिस पर आधारित था? सवाल है कि ट्रिपल सी का कौन सा संस्करण सूचीकरण के सिद्धांतों पर आधारित न होकर प्रैक्टिस पर आधारित था? तो करेक्ट आंसर की बात करेंगे तो करेक्ट आंसर हो जाएगा सन उन्नीस सौ, वो हो जाएगा प्रथम संस्करण। और प्रथम संस्करण आया था सन उन्नीस सौ चौंतीस में, ये आपको याद रखना है। कमेंट करके आपको बताना है कि ट्रिपल सी के संस्करण किस किस वर्ष प्रकाशित हुए थे। अगले सवाल की बात करते हैं, रंगानाथन की पुस्तक लाइब्रेरी बुक सिलेक्शन का प्रथम संस्करण कब प्रकाशित हुआ? रंगानाथन की पुस्तक लाइब्रेरी बुक सिलेक्शन का प्रथम संस्करण कब प्रकाशित हुआ? तो वो हुआ था सन उन्नीस सौ बावन में प्रकाशित हुआ। द्वितीय संस्करण की बात करेंगे तो द्वितीय संस्करण हुआ था उन्नीस सौ छियासठ में प्रकाशित हुआ। सेकेंड एडिशन तो हुआ था इसका उन्नीस सौ छियासठ में और प्रथम एडिशन हुआ था उन्नीस सौ बावन में। अगले सवाल की बात करते हैं। अगला सवाल दे रखा है, मैसूर पब्लिक लाइब्रेरी एक्ट किस वर्ष अस्तित्व के अंदर आया? तो मैसूर पब्लिक लाइब्रेरी एक्ट किस वर्ष अस्तित्व में आया? तो वो आया था सन उन्नीस सौ पैंसठ में। उन्नीस सौ पैंसठ में कौन सा अस्तित्व में आया था? मैसूर पब्लिक लाइब्रेरी एक्ट या कर्नाटका पब्लिक लाइब्रेरी एक्ट। इसके अलावा आप बात करें इसके अंदर मद्रास पब्लिक लाइब्रेरी एक्ट या फिर तमिलनाडु पब्लिक लाइब्रेरी एक्ट, वो आपका आया था उन्नीस सौ अड़तालीस में अस्तित्व में आया था। अगला सवाल है, अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? तो वो हो जाएगा, आंसर हो जाएगा आठ सितंबर को मनाया जाता है। इसके अलावा शिक्षक दिवस की बात करें तो पाँच सितंबर को, विश्व कंप्यूटर दिवस की बात करेंगे तो मनाया जाता है दो दिसंबर को। तो तीनों के तीनों ही आपके डेट आपको याद रखनी है। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल है, जब व्यक्ति अपने असली नाम के बजाय किसी अन्य नाम से पुस्तकें लिखता है तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं छद्म नाम। उस नाम को क्या कहते हैं? छद्म नाम कह सकते हैं या फिर शुडो नाम भी कह सकते हैं। इसको क्या नाम कह सकते हैं? शुडो नाम भी कहा जा सकता है। शुडोनेम कह सकते हैं, छद्म नेम कह सकते हैं, ये आपको याद रखना है। तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल है, निम्न में से साप्ताहिक आवृत्ति वाले ग्रंथ कौन से हैं? कि निम्न में से साप्ताहिक आवृत्ति वाला ग्रंथ कौन सा है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा बी एन बी, यानी ब्रिटिश नेशनल बिब्लियोग्राफी, जो कब शुरू हुई थी? उन्नीस सौ पचास में शुरू हुई थी। और दो हज़ार तीन के अंदर क्या हुई थी? बी एन बी क्या हुई थी? ऑनलाइन हुई थी। इसके अलावा बात करेंगे आई एन बी की बात करेंगे तो आई एन बी की बात करेंगे तो आई एन बी शुरू हुई थी उन्नीस सौ अट्ठावन में। आई एन बी कब शुरू हुई थी? उन्नीस सौ अट्ठावन में शुरू हुई थी। और याद याद रखना आई एन बी के बारे में उन्नीस सौ अट्ठावन में शुरू हुई एक तो, और ये दो हज़ार के अंदर क्या हुई थी? ये ऑनलाइन हुई थी। और इसकी आवृत्ति की बात करेंगे तो आवृत्ति हो जाएगी मासिक हो जाएगी। और इंडियन साइंस अब्स्ट्रैक्ट की आवृत्ति हो जाएगी वो हो जाएगी सेमी मंथली हो जाएगी। अगले सवाल की बात करते हैं दोस्तों। अगला सवाल है, Rajasthan की जलवायु संबंधित जानकारी प्राप्त करने के लिए, Rajasthan की जलवायु संबंधी जानकारी प्राप्त करने के लिए किस सूचना स्रोत का प्रयोग करेंगे? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा गैजेटियर का प्रयोग करेंगे। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगले सवाल की बात करेंगे दोस्तों, तो अगले सवाल की बात करेंगे। अगला सवाल है, हरे कृष्णा मेहताब स्टेट लाइब्रेरी कहाँ पर स्थित है? तो हरे कृष्णा मेहताब स्टेट लाइब्रेरी की बात करेंगे वो आपकी स्थित है भुवनेश्वर में। वो कहाँ स्थित है? भुवनेश्वर। और भुवनेश्वर कहाँ पे है? वो आपका ओडिशा में स्थित है। भुवनेश्वर ओडिशा के अंदर स्थित है। और ये कब बनी थी? ये नाइनटीन फिफ्टी नाइन में बनी थी।
अगले सवाल की बात करते हैं। अगला सवाल है, किसी पुस्तकालय का मुख्य रिकॉर्ड क्या होता है? किसी भी पुस्तकालय का मुख्य रिकॉर्ड क्या होता है? तो किसी भी पुस्तकालय का मुख्य रिकॉर्ड होता है वो होता है एक्सेशन रजिस्टर। एक्सेशन रजिस्टर होता है वो मुख्य रिकॉर्ड होता है, ये आपको याद रखना है। और इसके अंदर याद रखना है स्टैंडर्ड नंबर ऑफ कॉलम की बात करेंगे, स्टैंडर्ड कॉलम चौदह होते हैं। साइज की बात करेंगे तो हो जाएगा सोलह इंटू तेरह, सोलह इंटू तेरह और चौदह हो जाएंगे इसके अंदर कॉलम। ये बात याद रखना। और एक्सेशन रजिस्टर को कहा जाता है मुख्य रिकॉर्ड। अगले सवाल की बात करते हैं। अगला सवाल दे रखा है ब्रॉड सिस्टम ऑफ ऑर्डरिंग निम्न में से क्या है? ब्रॉड सिस्टम ऑफ ऑर्डरिंग निम्न में से क्या है, जिसे बीएसओ कहा जाता है। तो बीएसओ आपका क्या हो जाएगी, एक वर्गीकरण पद्धति है और ये आई थी सन उन्नीस सौ अठहत्तर में आई थी। उन्नीस सौ अठहत्तर में कौन लाया था इसको? लेकर आई थी फीड लेकर आई थी। और फीड के साथ में कौन लेकर आया था इसको? यूनेस्को लेकर आया था। तो यूनेस्को प्लस फीड कब कब लेके आई थी? उन्नीस सौ अठहत्तर में लेकर आई थी। और एक ये वर्गीकरण पद्धति है। अगले सवाल की बात करेंगे, सर्वप्रथम कैनन शब्द का प्रयोग किसने किया? सर्वप्रथम कैनन शब्द का प्रयोग किसने किया? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा डब्ल्यू सी बी सेयर्स ने। इसके अलावा डब्ल्यू सी बी सेयर्स ने किताब लिखी थी क्लास कैनन ऑफ क्लासिफिकेशन, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा अगले सवाल की ओर बात करेंगे तो अगला सवाल आपके सामने है क्वेश्चन नंबर अठारह, ट्रिपल सी की मेन एंट्री में टाइटल सेक्शन के बाद में कौन सा सेक्शन आएगा? ट्रिपल सी की मेन एंट्री के अंदर टाइटल सेक्शन के बाद में कौन सा सेक्शन आएगा? तो करेक्ट आंसर की बात करेंगे, करेक्ट आंसर हो जाएगा नोट सेक्शन। आपको कमेंट करके मुझे ट्रिपल सी के जो भी सेक्शन है उनको क्रमानुसार आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं, हेनरी फेयोल के प्रबंधन के कार्य प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, डायरेक्शन, कोऑर्डिनेशन और सबके सबके बात करेंगे बाकी कौन कौन से हैं, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका कंट्रोलिंग हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। तो हेनरी फेयोल के पांचों हैं वो आपको याद रखने हैं, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजेशन, डायरेक्शन, कोऑर्डिनेशन और कंट्रोलिंग, ये आपको इस तरह से याद रखना है। पांच तत्व हेनरी फेयोल के वो आपको याद रखने हैं। अगले सवाल की ओर बढ़ते अगला सवाल है कॉल नंबर में शामिल होते हैं कि कॉल नंबर में कौन कौन से तत्व शामिल होते हैं। तो कॉल नंबर में कौन कौन से तत्व शामिल होंगे? क्लास नंबर शामिल होगा, कलेक्शन नंबर शामिल होगा, बुक नंबर शामिल होगा। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। यानी बात करेंगे इसके अंदर कि क्लास क्लास नंबर में कौन कौन से तत्व शामिल होते हैं, तो ये राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी शामिल हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी में आपको तीनों चीज़ याद रखनी है, क्लास नंबर, कलेक्शन नंबर और बुक नंबर। अगले सवाल की ओर बढ़ते क्वेश्चन नंबर इक्कीस, करंट साइंस मैगजीन की आवृत्ति क्या है? तो करंट साइंस मैगजीन की आवृत्ति की बात करेंगे दोस्तों वो हो जाएगी आपकी चौदह दिन। चौदह दिन आपकी किसकी आवृत्ति है? करंट साइंस मैगजीन की आवृत्ति है। कब शुरू हुई थी ये पत्रिका? ये पत्रिका शुरू हुई थी उन्नीस सौ बत्तीस में शुरू हुई थी और ये एक प्राइमरी पीरियोडिकल है और प्राइमरी पीरियोडिकल है और ये इंडियन साइंस एकेडमी के द्वारा प्रकाशित की जाती है। चलो अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल आपका है, भारत में कंप्यूटर का सर्वप्रथम किस संस्था के द्वारा उपयोग किया गया? भारत में सर्वप्रथम कंप्यूटर का किस संस्था के द्वारा उपयोग किया? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आईएसआई कोलकाता के द्वारा। भारतीय सांख्यिकी संस्थान कोलकाता के द्वारा 1960 के दशक में इसका प्रयोग किया गया। चलो अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल है, कीवर्ड इंडेक्सिंग निम्न में से किसके द्वारा दी गई? कीवर्ड इंडेक्सिंग निम्न में से किसके द्वारा दी गई? वो दी गई थी एचपी लोहान के द्वारा दी गई। तो एचपी लोहान याद रखना, एचपी लोहान के द्वारा कीवर्ड इंडेक्सिंग दी गई थी। चलो अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल आ चुका आपके सामने, सोल 1.0 का विकसित किया गया, सोल 1.0 विकसित किया गया, वो किया गया आपका सन 2000 के अंदर। और सोल 2.0 की बात करेंगे दोस्तों तो सोल 2.0 को विकसित किया गया 2009 के अंदर। सोल 1.0 याद रखना 2000 के अंदर और सोल 2.0 याद रखना 2009 के अंदर विकसित किया गया। अगले सवाल की ओर बढ़ते अगला सवाल दे रखा है आरडीए किस वर्ष अस्तित्व के अंदर आया? तो आरडीए किस वर्ष अस्तित्व में आया? तो वो आया था 2010 के अंदर अस्तित्व में आया। तो आरडीए किस वर्ष अस्तित्व में आया? वो आया था सन 2010 के अंदर ये आरडीए अस्तित्व के अंदर आया था। ये डब्ल्यू सी आर टू को प्रतिस्थापित करने के लिए बनाया गया था और इसके अंदर दस सेक्शन होते हैं। तो आर डी ए दो हज़ार दस दस सेक्शन और डब्ल्यू सी आर टू को प्रतिस्थापित करने के लिए, और ये एक तरह से कैटालॉगिंग स्टैंडर्ड है, यानी कैटालॉगिंग के लिए काम में लिया जाता है। अगली बात करते हैं डिक्शनरी के दूसरे नाम कौन कौन से हैं, तो ऑप्शन में लेक्सिकन दे रखा है, लेक्सिकन दे रखा है, ग्लोसरी दे रखा है, वोकेबलरी देखा है दे रखा है, तो correct answer option number D हो जाएगा। यानी डिक्शनरी के जो इंपॉर्टेंट तीन नाम होते हैं वो हो जाएंगे ग्लोसरी, वोकेबलरी और लेक्सिकन। चलिए अगले सवाल के बढ़ते क्वेश्चन नंबर सत्ताईस की और क्वेश्चन नंबर सत्ताईस दे रखा है, आधुनिक सूचीकरण का जनक किसे माना जाता है? तो आधुनिक सूचीकरण का जनक वो हो जाएगा आपका मेल सी ए कट्टर हो जाएगा। सी ए कट्टर को क्यों माना जाता है? क्योंकि उन्नीस सौ छिहत्तर में क्या दिया था इन्होंने, इन्होंने रूल्स फॉर डिक्शनरी कैटलॉग नामक पुस्तक लिखी थी। इसके अलावा याद रखना सूचीकरण के बाकी कोड याद रखना, अठारह सौ इकतालीस में याद रखना वो रखना वाणिज्यिक कोड याद रखना, और अठारह सौ बावन में याद रखना जेवेट कोड, और अठारह सौ छिहत्तर में याद उन्नीस सौ सॉरी अठारह सौ छिहत्तर याद रखना। अठारह सौ छिहत्तर में किसने दिया था? सी ए कट्टर ने क्या दिया था? रूल्स फॉर डिक्शनरी कैटालॉग लिखी थी, ये आपको याद रखना है। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, रंगानाथन के अनुसार पेटेंट किस प्रकार का सूचना स्रोत है? तो रंगानाथन के अनुसार पेटेंट किस प्रकार का सूचना स्रोत है? वो आपका non non sorry neo conventional यानी नव परंपरागत स्रोत है। चाहे आप स्टैंडर्ड की बात करो या फिर आप पेटेंट की बात करो, दोनों ही आपके नियो कन्वेंशनल स्रोत हैं। और अगर इसको बात करें ग्रोगन के अनुसार तो ये आपका सूचना का प्राथमिक स्रोत है, तो वहाँ तो ये प्राथमिक स्रोत हो जाएगा, और ऐसा रंगानाथन के अनुसार बात करेंगे तो आपका हो जाएगा नियो कन्वेंशनल हो जाएगा। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते क्वेश्चन नंबर उनतीस की, पुस्तकालय के दिनों में पुस्तकालय का समय बढ़ा देना पुस्तकालय विज्ञान का कौन सा सूत्र निहितार्थ है? परीक्षाओं के दिनों में पुस्तकालय का समय बढ़ा देना पुस्तकालय विज्ञान का कौन सा सूत्र निहितार्थ है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी प्रथम सूत्र निहितार्थ है। प्रथम सूत्र क्या है? पुस्तकालय उपयोग के लिए है। तो पुस्तकालय उपयोग का अर्थ ये प्रथम सूत्र है, और ये ये आपका किसको सेटिस्फाई करता है? ये इसी को सेटिस्फाई करता है, यानी परीक्षाओं के दिनों में पुस्तकालय के समय को बढ़ावा देना। इस तरह से एक क्वेश्चन आएंगे हर सूत्र से, वो आपको थोड़ा इनको समझ लेना है। चलिए लास्ट क्वेश्चन की बात कर रहे हैं, तो लास्ट क्वेश्चन की बात करेंगे वो निम्न में से पुस्तकालय किस लैटिन शब्द से मिलकर बना है? तो पुस्तकालय किस लैटिन शब्द से बना है? तो वो आपका राइट आंसर हो जाएगा लाइबर से मिलकर बना है, यानी एल आई बी आर, आपको स्पेलिंग भी याद रखनी है, एल आई बी आर हो जाएगी। ये तो आपका लैटिन वर्ड से बना है, और अगर फ्रेंच वर्ड पूछा जाए तो आपको याद रखना लिब्रा याद रखना। लिब्रा तो होता है फ्रेंच वर्ड और लाइबर होता है आपका वो हो जाता है आपका लैटिन वर्ड। इसके अलावा आपको क्या करना है, अगर आप कल वाले टेस्ट को अगर आप लाइव देना चाहते हो तो आपको क्या करना है, इसका उस कल वाले टेस्ट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ताकि आपको क्या मिलेगा, कल वाले टेस्ट को आप दे पाओगे। तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेक करना, वहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा, ताकि कल वाले टेस्ट को आप एक क्विज के फॉर्मेट में दे पाओगे। तो आप एक बार डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक करना ताकि आपको कल वाले टेस्ट का लिंक मिल जाए यहाँ पे और आप उसको क्विज फॉर्मेट के अंदर दे पाओ। तो आज का टेस्ट कैसा लगा कमेंट करके बता सकते हो। इसके अलावा हमारी क्लास ये टेस्ट लाइव भी होता है, ये होता है अपना नौ चालीस पे होता है फिक्स, तो नौ चालीस पे सब लोग इसको ज्वाइन कर लेना कल से।